अगर आपको पता चले कि आप
और उसके बाद आप
जगदीश जी का सवाल है, Sachin Pilot जो बिना किसी पद के सिर्फ एक विधायक रहते हुए लगभग सभी सर्वे में नंबर दो पर आते हैं, कैसे? बहुत दिलचस्प सवाल है जगदीश भाई कि अभी इंडिया टुडे का mood of the nation survey हुआ था, उसमें राहुल गांधी के बाद सबसे लोकप्रिय Sachin Pilot को ही बताया गया था। देखते हैं क्या वजह हो सकती है मेरी सीमित समझ में। एक वजह यह हो सकती है कि Sachin Pilot अपेक्षाकृत युवा हैं, तो एक ऐसी पार्टी में जिसमें शीर्ष पर अब तक ज़्यादातर बुजुर्ग नेता दिखते आए हैं, चाहे सोनिया गांधी हों, चाहे मल्लिकार्जुन खड़गे हों, गुलाम नबी आज़ाद, ए के एंटनी, एक लंबी फेहरिस्त है, प्रणब मुखर्जी रहे हैं राष्ट्रपति बनने से पहले। उसमें आपको यंग टर्क्स के तौर पर कौन दिखता था? राहुल गांधी दिखते थे, ज्योतिरादित्य सिंधिया दिखते थे, जितिन प्रसाद दिखते थे, आरपीएन सिंह दिखते थे, दीपेंद्र हुड्डा दिखते हैं और Sachin Pilot. तो एक तो ये वजह होगी। दूसरा एक चीज़ है जो शायद पॉलिटिकली इनकरेक्ट लगे कई लोगों को, बट एक नेता का जो करिश्मा बिल्ड होता है ना, उसमें वो कैसा दिखता है इसका भी बड़ा योगदान होता है, उसका व्यक्तित्व कितना सुदर्शन है। और Sachin Pilot उस पर भी खरे उतरते हैं। He looks fit, he looks young, he looks handsome. तीसरा जो है, Sachin Pilot भाषण अच्छा देते हैं, हमने उनकी कई क्लिप्स देखी हैं, तो युवाओं के बीच उनकी एक अपील है। चौथी बात, वो अंग्रेजी बहुत अच्छी बोलते हैं, तो दिल्ली की जो इंग्लिश मीडिया है उसके वो बड़े प्रिय हैं। इसके बारे में भी मैंने जानने की कोशिश की कि ऐसा क्यों है, तो बताया गया कि Sachin Pilot और उनके पिता Rajesh Pilot बड़ा ख्याल रखते थे कि पत्रकारों का कोई काम हो, कुछ उनको सहूलियतों की ज़रूरतें हों, कोई उनकी कहीं अटकी हो बात तो मदद कर देना। तो एक लेगेसी है कि पहले Rajesh Pilot मदद करते रहे और फिर Sachin Pilot ने मदद की होगी। वो मंत्री भी रहे हैं तो बतौर मंत्री भी हो सकता है कि उन्होंने मदद की हो। इसकी वजह से आप देखेंगे लुटियंस दिल्ली में उनकी पैरोकारी करने वालों का एक बड़ा वर्ग है जो उनको कांग्रेस का फ्यूचर बताता है, Rajasthan के लिए सबसे मुफीद बताता है। इसके उलट भी एक वर्ग है। एक मैंने सुना है उनका बड़ा मशहूर किसान लंच होता है जिसमें तमाम लोगों को आमंत्रित किया जाता है। और अब एक भारतीय राजनीति की और जो और बड़ी बात है वो ये है कि Sachin Pilot गुर्जर समाज से आते हैं। हालांकि वो जोर देकर इस बात से इनकार करते हैं कि उन्हें किसी जाति समूह का नेता ना बताया जाए। अब आप अगर गुर्जर समाज की बसाहट को देखें तो आपको उसमें Rajasthan नज़र आएगा, उसमें आपको हरियाणा के हिस्से नज़र आएंगे, उसमें आपको वेस्टर्न यूपी नज़र आएगा और दिल्ली एनसीआर के इर्द गिर्द तो खास तौर पे आपको गाज़ियाबाद जैसे इलाके जहाँ से असल में Rajesh Pilot जी आते थे वो सब नज़र आएगा। मैंने पिछले दिनों एक दिलचस्प किताब पढ़ी, मोहसिना किदवई जी की ऑटोबायोग्राफी, तो उसमें भी एक प्रसंग आता है। मोहसिना जी तब ये उन्नीस सतहत्तर से अस्सी के दौर की बात है, तब वो कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष हुआ करती थी और उनसे इंदिरा जी ने पूछा कि ये एक नया लड़का है, पायलट रहा है और इसको बागपत से चुनाव लड़वा दें क्या। बागपत चौधरी चरण सिंह का गढ़ हुआ करता था, वो वहां से चुनाव लड़ते थे। तो मोहसिना जी ने कहा कि बागपत से लड़ेगा, चौधरी साहब के खिलाफ संभावना तो कोई है नहीं, आप चाहती हैं कि वो संसद में पहुंचे? तो इंदिरा जी ने कहा हाँ चाहती हूँ। तो उन्होंने कहा फिर कोई और सीट दीजिए, और बाद में वो Rajasthan की दौसा सीट से जाकर चुनाव लड़ते लड़े और जीते, और उसके बाद रेस्ट is history. तो वो एक जाति समूह की अपील भी एक बड़ी बात है। तो इन सब चीजों के समुच्चय से Sachin Pilot का एक आकर्षण है, एक रिकॉल वैल्यू है। दूसरी चीज आप याद रखिए, सर्वे में उन लोगों के नाम प्रमुखता से आते हैं जो किन्हीं वजहों से खबरों में रहे हैं। क्योंकि Sachin Pilot Rajasthan में जो पॉलिटिकल टसल चल रहा है उसकी वजह से लगातार खबरों में रहे, तो वो भी एक रीजन है कि वो, और कोई उनके साथ ऐसी गंभीर कंट्रोवर्सी या करप्शन का चार्ज भी नहीं लगा है। वो अपने आप को किसान नेता के तौर पर भी प्रोजेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो इन सब वजहों से मुझे लगता है कि वो सर्वे में ऊपर आते हैं।